नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और आज मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ, बताने जा रहा हूँ बेसिकली आप लोग सब पढ़े लिखे हैं, होशियार हैं। जो मैं बताने जा रहा हूँ आज, वो सूर्य का मेष लगन में कुंडली हो तो विभिन्न भावों में अगर सूर्य बैठा हो तो क्या फल मिलता है। पहले भाव में सूर्य हो, दूसरे भाव में सूर्य हो, तीसरे भाव में सूर्य हो, इसी प्रकार से पूरे के पूरे बारह भावों में सूर्य अगर हो मेष लगन की कुंडली में तो कैसा प्रभाव मिलता है। इसको कहते हैं भावाश्रय फल। भावाश्रय फल देखिए बहुत इंपॉर्टेंट। हम सारी प्रेडिक्शन कर लेते हैं भावेश के आधार पर ही, और मैक्सिमम लोग भी ऐसे ही करते हैं। भावेश देखते हैं कहाँ गया है, छठे आठवें बारहवें में तो नहीं, भावेश की स्थिति कैसी है, केंद्र त्रिकोण में है या कहाँ पर है, कारक देख लिया तो भाव भावेश और कारक देख लिया, लेकिन भाव में जो बैठा ग्रह है उसको भी देखना बहुत इंपॉर्टेंट है, भाव को देखना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। खाली भावेश और कारक देखने से ही काम नहीं बनता, क्योंकि भाव बल जो होता है, जब हम भाव बल की बात करते हैं तो उसके अंदर भाव भी देखा जाता है, भावेश भी देखा जाता है और कारक भी देखा जाता है। उन तीनों को मिला के भाव का बल बनता। तो आज हम बात करेंगे कि सूर्य यदि मेष लगन के पहले भाव से लेके और चौथे भाव तक कहीं भी बैठा हो तो किस तरह के फल मिलते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सूर्य अगर पहले भाव में बैठा, सूर्य अगर आपका पहले भाव में है तो क्या फल मिलेंगे, ये आप आ, सोचिए। देखिए सूर्य के बारे में आपके मन में एक ख्याल तो आएगा ही आएगा कि सूर्य अशुभ ग्रह, नैसर्गिक रूप से क्रूर ग्रह। हमारे हम लोग जानते हैं कि नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह गुरु और शुक्र होते हैं, और चंद्रमा और बुध के लिए टर्म्स एंड कंडीशन अप्लाई होती है। शुक्ल पक्ष का चंद्रमा हो, पक्ष बली हो तो चंद्रमा भी शुभ हो जाता है, और बुध अगर अकेला बैठा हो तो सौम्य हो जाता है, शुभ हो जाता है। इसके अलावा राहु, केतु, मंगल, शनि, सूर्य ये अशुभ ग्रह। तो अशुभ ग्रह है सूर्य, इसमें कोई डाउट नहीं है, इतना तो हमें मालूम चल गया। अब अशुभ ग्रह किसी भाव में बैठेगा तो उस भाव से संबंधित कुछ ना कुछ तो हानि करेगा, ये भी हम लोग जानते हैं। लेकिन उसके साथ साथ हम लोगों को ये देखना भी बहुत जरूरी है कि सूर्य इस कुंडली में क्या है। नैसर्गिक रूप से तो सूर्य अशुभ ग्रह है, पर इस कुंडली में सूर्य को अगर हम देखें तो सूर्य बनता है पंचमेश, यानी पंचम भाव का स्वामी है, जो कि नैसर्गिक रूप से शुभ है, आप तात्कालिक रूप से शुभ। तो जब तात्कालिक रूप से शुभ हुआ तो उतने बुरे परिणाम इसके नहीं होंगे जिस भाव में ये बैठेगा, क्योंकि पंचमेश की तरह जाके बैठ रहा है, ना कि षष्ठेश की तरह या अष्टमेश की तरह या सप्तमेश की तरह, पंचमेश की तरह ये जाके बैठ रहा है। तो पंचमेश जब प्रथम भाव में जाएगा तो बुरे परिणाम नहीं होंगे। पंचम भाव अब क्या परिणाम होंगे ये भी सोचने वाली बात है। पहले भाव से हम लोग क्या देखते हैं, यश देखते हैं, स्वास्थ्य देखते हैं, कीर्ति देखते हैं, आत्मविश्वास देखते हैं। तो सूर्य अगर पहले भाव में हो तो पहले भाव में पहले नंबर राशि है, क्योंकि मेष लगन की कुंडली है। अब मेष राशि है तो सूर्य इस भाव में उच्च का होगा। अब सूर्य उच्च का हुआ तो जाहिर है कि सूर्य का बल बढ़ा, और सूर्य का जब बल बढ़ेगा, क्योंकि षड बल में एक बल उच्च बल और नीच बल भी होता है, तो इस, इसका बल बढ़ा, बल जैसा बढ़ा सूर्य का, तो सूर्य यहाँ पे अच्छे फल देगा, आपको यश देगा, आपका नाम कराएगा, आपका आत्मविश्वास बढ़ाएगा, आपको अनुशासन में रखेगा। लेकिन साथ ही साथ आप क्रोधी भी होंगे, क्योंकि सूर्य वहां पर है तो अपना कुछ अशुभ प्रभाव भी वो देगा। तो आप क्रोधी भी आप होंगे, वो भी आपको ध्यान रख। अब और क्या चीज होगा इस, देखिए पंचम भाव का स्वामी लगन में गया तो पंचम भाव के रिजल्ट तो आपको अच्छे मिलेंगे, उसमें तो कोई दो राय है नहीं। आपकी हायर एजुकेशन अच्छी होगी, विवेक बुद्धि आपके अंदर अच्छी होगी, अगर कहीं लव अफेयर है तो वो सक्सेसफुल होगा, क्योंकि पंचम भाव का स्वामी लगन में गया है। लगन को हम त्रिकोण भी बोलते हैं, केंद्र भी बोलते हैं, तो वहां पर वो गया है तो पंचम भाव के रिजल्ट भी आपको अच्छे मिल जाएंगे और पहले भाव के रिजल्ट तो आपको अच्छे मिलेंगे ही, क्योंकि सूर्य वहां पे उच्च का होकर बैठा हुआ है और पंचमेश होकर बैठा। अब यही सूर्य, अच्छा इसमें एक चीज और भी है जो मैं इसका दृष्टि का प्रभाव भी इसके अंदर आपको अभी बता देना चाहता हूं कि सूर्य जब पहले भाव में बैठेगा तो उसकी दृष्टि सातवें भाव पे होगी। और ये ध्यान रखिए कि अशुभ ग्रह की दृष्टि सदैव अशुभ होती और शुभ ग्रह की दृष्टि सदैव शुभ, नैसर्गिक रूप से। यही शास्त्रों में है, इसके अलावा वर्णित नहीं है कि साहब उच्च की दृष्टि से देख रहा है या नीच की दृष्टि को देख रहा है, नीच दृष्टि राशि को देख रहा है, ऐसा कुछ नहीं देख सोच। उच्च की दृष्टि नीच की दृष्टि कुछ नहीं होती है, दृष्टि दृष्टि होती, वो शुभ होती है या अशुभ होती है। अगर शुभ ग्रह है नैसर्गिक रूप से तो उसकी दृष्टि शुभ होगी और नैसर्गिक रूप से अशुभ ग्रह है तो उसकी दृष्टि अशुभ। तो सूर्य प्रथम भाव में बैठ के सप्तम भाव को भी देखेगा तो जाहिर है कि सप्तम भाव को प्रभावित करेगा, यानी वैवाहिक जीवन में कुछ समस्या हो सकती। अगर सूर्य वहां देख रहा है और एकाध ग्रह का प्रभाव वहां पे और हो गया अशुभ ग्रह का, तो उस केस में वैवाहिक जीवन में समस्या पैदा हो सकती। आपको ये नहीं लेना है कि सूर्य एज ए पंचमेश देख रहा है, नो, एज ए पंचमेश बैठा है वो चीज अलग है, लेकिन देख रहा है एज ए अशुभ ग्रह, वो आपको ध्यान रखना पड़ेगा। अब यही सूर्य अगर दूसरे भाव में हो तब क्या होगा? तो हमने पहले किया कि सूर्य अशुभ ग्रह है, पंचमेश है, तो दूसरे भाव में क्या होगा? दूसरे भाव में ये शत्रु राशि में चला गया, क्योंकि दूसरे भाव में शुक्र की राशि। तो पांचवें भाव का स्वामी दूसरे भाव में बैठा है तो पांचवें भाव के लिए तो अच्छा है, अपने से दसवां गया है तो पांचवें भाव के लिए तो अच्छा है, विवेक, हायर एजुकेशन वगैरह के लिए, इन चीजों के लिए तो अच्छा है। लेकिन दूसरे भाव में बैठा सूर्य अशुभ ग्रह है तो दूसरे भाव से संबंधित चीजों में भी प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। तो क्या धन जमा करने में प्रॉब्लम करेगा? कर सकता है। क्या पारिवारिक अनबन कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है, क्योंकि दूसरे भाव से हम पारिवारिक संबंध भी देखते हैं, परिवार को भी देखते हैं, कुटुंब को भी देखते हैं, तो ये प्रॉब्लम भी हो सकती है। वाणी को अशुभ बना सकता है, सूर्य का असर दूसरे भाव पे हो, सूर्य जो है वो वाणी का भाव, दूसरा भाव वाणी का भाव होता है, तो वाणी पे भी असर कर सकता है। अब सूर्य यहाँ बैठ के सप्तम दृष्टि से आठवें भाव को, ये बहुत इंपॉर्टेंट, दूसरे भाव में सूर्य हो तो उसकी सातवीं दृष्टि आठवें भाव पे होगी, तो जैसे मैंने बताया कि अशुभ ग्रह की दृष्टि अशुभ होती है, तो आठवें भाव में और अशुभता लाएगा, यानी आयु भी क्षीण कर सकता है, आयु में कमी कर सकता है। तो ये भी बहुत ध्यान देने वाली बात है कि सूर्य का प्रभाव दूसरे घर में बैठने से क्या क्या हो। अब अगर यही सूर्य तीसरे घर में आ जाए तब सूर्य बुध की राशि में बैठा हो, बुध सूर्य को मित्र मानता है, सूर्य बुध को सम, चलिए सम राशि में कोई दिक्कत नहीं। पंचमेश तीसरे भाव में अपने से कहा गया, ग्यारहवें में गया, तो एजुकेशन की वृद्धि, विवेक की वृद्धि, लव अफेयर होगा तो वो भी बहुत अच्छा होगा, शेयर्स में आप इन्वेस्ट करेंगे तो बहुत फायदा होगा, क्योंकि पंचमेश अपने से ग्यारहवां, सूर्य पंचमेश है और तीसरे भाव में बैठा है। लेकिन तीसरे भाव में अगर बैठा है सूर्य तो जाहिर है तीसरे भाव की भी कुछ ना कुछ तो हानि करेगा। लेकिन एक चीज होती है कि तीसरे, छठे, ग्यारहवें भाव, जो हमारे तीसरा, छठा और ग्यारहवां भाव है, इसमें बैठने से पापी ग्रह या अशुभ ग्रह प्रसन्न होते तो पराक्रम की वृद्धि करे, बल की वृद्धि करे, लेकिन इसके विपरीत भाई से तनातनी भी कर सकता है, छोटे भाई बहन से भी तनातनी कर सकता है, इसमें कोई डाउट। और अगर सूर्य तीसरे भाव में हो और उस पर मंगल की दृष्टि हो या मंगल शनि की शनि की दृष्टि हो तो छोटे भाई बहन आपके ना हो, ये भी हो सकता है। क्योंकि तीसरे भाव का कारक कौन है? मंगल है। तो मंगल भी अगर पीड़ित है और तीसरा भाव में भी सूर्य बैठा हुआ है तो बहुत चांसेस हैं कि छोटा भाई बहन आपके ना हो, क्योंकि कारक पीड़ित हो गया और भाव पीड़ित हो गया। तो ये चीज भी हमें देखनी बहुत आवश्यक है। अब तीसरे भाव में बैठ के सूर्य कहाँ देख, और तीसरे भाव से और क्या चीज देख, तीसरे भाव से जो आपके अधीनस्थ कर्मचारी हैं वो भी देखे जाते हैं, तो आपके अधीनस्थ कर्मचारियों से भी आपकी तनातनी हो सकती है, ये भी आपको ध्यान रख। सूर्य की सातवीं दृष्टि नवे भाव पर पड़ेगी, नवा भाव पिता का भाव होता है, पिता के साथ समस्या हो सकती है, वो चीज भी ध्यान रखनी। भाग्य की हानि भी हो सकती है, वो चीज भी ध्यान रखनी। तो तीसरे भाव में बैठ के हायर एजुकेशन, विवेक, बुद्धि, ये सब चीज तो बढ़ा रहा है, क्योंकि वो पांचवें भाव से ग्यारहवें भाव में गया, लेकिन नवे भाव की, भाग्य भाव की थोड़ी सी वो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा। तो ये बहुत देखने वाली बात है। अब यही सूर्य अगर चौथे भाव में चला है तब क्या होगा? चौथा भाव चंद्रमा का भाव है, चंद्रमा की राशि, तो मित्र की राशि में है, तो उतना बुरा यहाँ पे नहीं करेगा। फर्क पड़ गया क्योंकि मित्र की राशि में बैठ के ग्रह प्रसन्न होते हैं, स्व राशि में, उच्च राशि में और भी प्रसन्न होते हैं। तो ग्रह की दो चीजें होती है, एक तो उनकी इनहेरेंट क्वालिटी होती है कि वो क्या करेंगे, दूसरा वो कि वो किसके घर में बैठे हैं तो उतना वो नुकसान नहीं करते। मित्र घर में बैठे हैं तो उतना नुकसान नहीं करेंगे, लेकिन आ, मित्र को देख रहे हैं या मित्र की दृष्टि हो है या उच्च की दृष्टि है या नीच की दृष्टि है, ऐसा आप कदापि भी कदापि मत लेना। आपको हमेशा यही ध्यान रखना है कि शुभ ग्रह की दृष्टि शुभ और अशुभ ग्रह की दृष्टि अशुभ हो। लगन से चौथे भाव में गया है और अपने से बारहवें भाव में गया है, अपने से बारहवें भाव में गया है तो पांचवें भाव की हानि दिखाता है, यानी दिखाता है कि हायर एजुकेशन में परेशानी हो सकती है, विवेक बुद्धि में परेशानी हो सकती है, संतान के साथ समस्या हो सकती है, ये सब चीजें हो सकती, शेयर बाजार में प्रॉब्लम हो सकती है। अब सूर्य चौथे भाव में बैठ तो क्या कर सकता है कि सूर्य अशुभ ग्रह है तो आप कोई प्रॉपर्टी खरीदें तो उसके अंदर प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, वो भी आपकी माता से आपके संबंध, माता की तबीयत आपकी थोड़ी गड़बड़ हो सकती है, वो प्रॉब्लम भी होगी। तो ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। और दूसरी बात यह कि सूर्य चौथे भाव में बैठा है, सूर्य जो दिग्बली होता है वो दसवें भाव, ये हम जानते, सूर्य और मंगल दोनों दसवें भाव में दिग्बली होते हैं, तो यहाँ सूर्य का बल जीरो हो जाता है और उनका बल जो है भावों के अनुसार से घटता बढ़ता रहता है। चौथे भाव में सूर्य का बल शून्य हो जाता है, जीरो है, तो माता के सुख में कमी, प्रॉपर्टी में झगड़ा, ये सब चीजें भी यहाँ पे हो सकता। सूर्य का मेष लगन में चार भावों में, और सूर्य की दृष्टि जो पड़ेगी कार्य क्षेत्र वाले भाव पे पड़ेगी, दसवें भाव पे पड़ेगी, तो कार्य क्षेत्र में भी थोड़ा कमी देखने के आसार हो सकते। तो ये था आपका सूर्य का मेष लगन की कुंडली में पहले से लेके चौथे भाव तक फल। आशा करता हूं आपको अच्छा लगा हो। कोई चीज समझना ही हो तो कमेंट्स कर सकते हैं। और इसके अलावा सोचना है कि हम लोग एडवांस astrology का कोर्स स्टार्ट करने जा रहे हैं, आप में से जो भी इच्छुक हो वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री।